मध्यप्रदेश सहकारिता समिति कर्मचारी महासंघ जिला इकाई सागर के कर्मचारी अपनी विभिन्न मांगों को लेकर चार फरवरी से अनिश्चितकालीन कलम बंद हड़ताल पर बैठे हैं।
हड़ताल पर बैठे कर्मचारियों का कहना है कि हम लोगों की मांगे हैं कि सरकारी समिति में पदस्थ समस्त कर्मचारियों को शासकीय सेवक घोषित किया जाए और सार्वजनिक वितरण प्रणाली में संस्थाओं को कमीशन की राशि का भुगतान अतिशीघ्र किया जाए। साथ ही उपार्जन कार्य कमीशन प्रासंगिक लाभ अतिशीघ्र भुगतान किया जाए। इसके साथ ही सहकार समिति के अंतर्गत जो राशन विक्रेता उनको आवंटन किए जाने वाले खदान में सरकार द्वारा जो कटौती की जा रही है वह कटौती न की जाए। कर्मचारियों का कहना है कि हम लोगों ने इन्हीं मांगों को लेकर पिछले एक फरवरी से तहसील स्तर पर तहसीलदार, एस डी एम और जिला स्तर पर कलेक्टर को भी ज्ञापन सौंप चुके हैं, लेकिन आज दिनांक तक हम लोगों की मांगों का निराकरण नहीं किया गया है, न ही किसी प्रकार का आश्वासन दिया गया है। हड़ताल पर बैठे कर्मचारियों की वजह से जिले में सरकारी विभाग में संबंधित सभी कार्य प्रभावित हो रहे हैं। सागर से अनिल वर्मा के साथ सलमान कुरैशी की रिपोर्ट।
क्या किस पद पे हैं आप?
जिला अध्यक्ष सागर।
क्या समस्याएं हैं, क्यों आप लोग यहाँ पर बैठे हैं?
हमारे ये समस्याएं हैं कि सब लोग, हम सहकारिता कर्मचारी जितने भी हैं, सब लोग विगत कोई तीस वर्ष हो गए, किसी को चालीस वर्ष हो गए। हम लोगों को ये चाहते हैं कि शासकीय कर्मचारी तो नहीं घोषित कर सकते, लेकिन शासकीय कर्मचारी का दर्जा तो दे दें हम लोगों को। दूसरी चीज़, ये पी डी एस की दुकानें हैं, जो पी डी एस की दुकानों में कोरोना काल में रजिस्टर से वितरण किया अधिकारियों ने मौखिक निर्देशों पर, और वो मशीन पर चढ़ा है। अब दिसंबर से लगातार किसी का साठ परसेंट, किसी का सत्तर परसेंट, किसी का अस्सी परसेंट माल काट के दे रहे हैं। अब उसमें आए दिन उपभोक्ताओं, हमारे विक्रेताओं के साथ कई घटनाएं भी होती हैं, कोई मारपीट भी हो जाती है, कहीं कहीं गाली गलौज भी होती है, अभद्र व्यवहार होता है। मतलब इस तरीके की वातावरण बना हुआ है कि हम लोगों को कोई यही नहीं समझ रहा है कि हम लोगों के गांव का चौकीदार भी आके हमारे विक्रेताओं को कुछ स्टॉक दिखाओ, ये दिखाओ, वो दिखाओ। हम लोग बेचारे कोई कोई किसी की कदर ही नहीं है कहीं पे।
ऐसा क्या कारण रहा कि आप लोगों को कम दिया जा रहा है?
ये मैंने बताया ना कि कोरोना काल में जो रहा है वहाँ रजिस्टर से वितरण किया गया है और वो माल मशीन पर दर्ज है, ऑफलाइन वितरण करवाएगा, उसको फिर ऑनलाइन करके घटाया नहीं गया, इसलिए वो स्टॉक में मशीन पे दिख रहा है।
ऑफलाइन
और मशीन पे देखने के कारण उनको एक बहाना है कि तुम्हारा स्टॉक इतना है तो तुम्हारे माल काटेंगे, जबकि यथार्थ स्थिति ये है कि कोरोना में रजिस्टर से माल वितरण किया गया है और वो घटाया नहीं गया है मशीन पर।
तो अब आप लोग क्या चाहते हैं?
हम लोग चाहते हैं मशीनों पर जो माल दर्ज कराया गया है और जो वितरण कराया गया है उसकी जानकारी इनने एक बार ले भी चुके हैं हम लोगों से, विक्रेताओं से हमारे, तो वो दे भी चुके हैं कि हमने इतने इतने समय में इतना ऑफलाइन वितरण किया है, ये घटाया जाए हमारा, ये घटाया जाए तो मशीन जीरो हो जाएगी, मशीन जीरो हो जाएगी तो माल हमारा पूरा आने लगेगा, और माल यदि पूरा नहीं आता है तो असमर्थ है वितरण करने में।
एक मशीनें हम लोगों ने सबने अपने अपने अनुविभाग में जमा कर दी।
तो क्या आप लोगों ने मशीन वापस कर दी है? अब अगर हम आपकी मांगें नहीं मानी जाती तो क्या आप आगे काम नहीं करेंगे?
नहीं करेंगे, आगे कोई काम नहीं करेंगे और तब तक मांग नहीं मानी जाएगी। अब की बार तो ये है कि आश्वासन पर हड़ताल बंद नहीं की जाएगी, आदेश पर ही हड़ताल बंद की जाएगी।
अभी आप एक फरवरी से हड़ताल पर बैठे हैं।
हाँ, नहीं, कोई कोई अधिकारी बात करने नहीं आया है।
हाँ, तो अभी कोई अधिकारी आया बात करने या कोई? क्या नाम है आपका?
गजराज सिंह राजपूत, जिला अध्यक्ष सागर।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।